तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे YouTube चैनल को मोनेटाइज करने के लिए एक क्राइटेरिया है जिसको हमें पूरा करना पड़ता है तो ही हमारा चैनल मोनेटाइज होता है। लाइक उसके लिए क्या करना पड़ता है, one K subscribers and four thousand hours watch time. लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैंने देखा है, आप लोगों ने भी ये चीज़ नोटिस किया होगा कि कई सारे ऐसे YouTube चैनल है जिनका सब्सक्राइबर आपको वन के से कम दिखेगा, लेकिन उनका कोई अगर आप वीडियो प्ले करोगे तो कभी-कभी आपको ऐड देखने को मिलता है और ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलता है। कई सारे मेरे पास ऐसे ईमेल्स भी आते हैं और INSTAGRAM पे डीएम्स भी आते हैं कि मनोज भाई मेरे चैनल पर वन के से कम सब्सक्राइबर्स है और फिर भी मेरे कई सारे वीडियोज़ पर एड्स आते हैं, तो फिर मैं क्या चैनल मेरा मोनेटाइज है? अगर मोनेटाइज है तो फिर मेरा पैसा कब आएगा youtube पे? और वन के सब्सक्राइबर्स नहीं है फिर भी मोनेटाइज नहीं हो गया है, कैसे हो गया, ऐड कैसे आ रहा है? सो गाइज आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को बताऊंगा, इसी चीज़ के डाउट के बारे में क्लियर करूंगा कि आखिर क्या ये चीज़ पॉसिबल है, विदाउट वन के सब्सक्राइबर्स आपका चैनल मोनेटाइज करना पॉसिबल है। और अगर कोई भी चैनल पर आप लोगों ने ये चीज़ नोटिस किया है कि वन के सब्सक्राइबर्स नहीं है फिर भी ऐड अगर आ रहा है तो आखिर वो ऐड क्यों आता है, क्या उनका चैनल मोनेटाइज है तो फिर आपका क्यों नहीं है? तो चलिए आज की इस वीडियो को बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है, आप लोगों से कुछ एक डाउट को क्लियर करना है। सो गाइज आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखते रहना और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों आपको youtube से रिलेटेड ऐसी वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। चलिए गाइज आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर कि वन के सब्सक्राइबर्स नहीं है फिर भी अगर कई सारे चैनल्स का वीडियोज पर आपको ऐड दिखता है तो वो क्यों दिखता है। यहाँ पर तो सबसे पहले तो ये बात मैं क्लियर करना चाहूँगा कि youtube पे ऐसा कोई भी रूल नहीं है, ऐसा कोई पॉसिबल ही नहीं है कि विदाउट वन के सब्सक्राइबर्स आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो, तो अफरा तफरी मच जाएगा, फिर हम चुप क्यों बैठने वाले। क्योंकि दोस्तों जो मेहनत आप कर रहे हो और अगर कोई बंदा वन के सब्सक्राइबर्स नहीं हुआ और उसका चैनल अगर मोनेटाइज हो गया है तो आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा, क्योंकि मेहनत तो आप भी उतना ही कर रहे हो जितना वो बंदा कर रहा है। तो ऐसा दोस्तों पॉसिबल नहीं है। सबसे पहली बात, मोनेटाइज हो ही नहीं सकता। आपको 4000 आवर्स वॉच टाइम कंप्लीट करना ही होगा, वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करना ही होगा, तो ही आपका YouTube चैनल मोनेटाइज होगा। सबसे पहली बात तो यहीं पे ये चीज़ क्लियर मैंने कर दिया। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर किसी चैनल पर आपको वीडियो पे ऐड दिखता है और अगर उसका सब्सक्राइबर्स वन के से कम है तो ऐड क्यों दिखता है? तो इसके पीछे एक ही रीजन है, वो है पूरा का पूरा फंडा जो है वो है कॉपीराइट क्लेम को लेकर के। दोस्तों किसी वीडियो पर अगर किसी चैनल पर वन के से कम सब्सक्राइबर्स और किसी वीडियो पे उनका अगर ऐड आपको दिखता है, या फिर आपका खुद का ही चैनल है और आपका सब्सक्राइबर वन के नहीं है, फिर भी अगर आपके वीडियोज पे आपको ऐड दिखता है तो इसका रीजन है कॉपीराइट क्लेम। किसी वीडियो पे मान लीजिए मेरा एक हज़ार सब्सक्राइबर्स नहीं है, मैंने कोई वीडियो अपलोड किया और अगर उस वीडियो पे कोई मैंने ऐसा म्यूजिक यूज कर लिया या फिर कुछ भी ऐसा यूज कर लिया जिससे मुझे कॉपीराइट मान लीजिए क्लेम आ गया, तो मान लीजिए मैंने कि टी सीरीज का कोई मैंने सॉन्ग यूज कर लिया और टी सीरीज वालों ने मेरे इस वीडियो पे कॉपीराइट लगा दिया और मेरा सब्सक्राइबर वन के से कम है, तो उस वीडियो पे ऐड आएगा। क्योंकि दोस्तों कॉपीराइट क्लेम का मतलब ये होता है कि कॉपीराइट जो जिनका कंटेंट है ओरिजिनल, लाइक टी सीरीज का अगर म्यूजिक है आपने यूज किया तो टी सीरीज वाले आपके वीडियो पे कॉपीराइट लगा देता है, ये एक रूल है। अब कॉपीराइट क्लेम जब आपके उस वीडियो पर पड़ जाता है तो तो आपका चैनल तो मोनेटाइज नहीं है, लेकिन वहां पर जो वो आपने जो वीडियो अपलोड किया है जिसमें कॉपीराइट आ गया, तो मान लीजिए अगर टी सीरीज वाले ने कॉपीराइट लगाया है तो वो आपका वीडियो जो है वो मान लीजिए कि टी सीरीज वालों का हो गया। उस वीडियो से जो भी रेवेन्यू जनरेट होगा, जो भी इनकम होगा, जितने भी डॉलर्स बनेंगे वो टी सीरीज वालों को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपके चैनल का monetization वहाँ पर वर्क नहीं करता, वहाँ पर कॉपीराइट जिसने दिया है उसके चैनल का monetization वाला जो फंडा है वो वर्क करता है। मानते हैं कि मेरा चैनल सब, मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है, आपका चैनल पर 1K Subscriber नहीं है, लेकिन आपने जिनका चैनल का म्यूजिक ऐड किया था और जिन्होंने कॉपीराइट क्लेम दिया तो उनका तो चैनल मोनेटाइज है, तो उनके चैनल का monetization आपके उस वीडियो पे वर्क करने लगता है, क्योंकि वहां पर ऐड आएगा, ऐड आएगा और वो जो भी रेवेन्यू जनरेट होगा वो उस वाले क्लेमेंट के पास चला जाएगा जिन जिन्होंने क्लेम किया है उस वीडियो पे। बस इतना सा ही छोटा सा फंडा है। और कॉपीराइट क्लेम और कॉपीराइट स्ट्राइक के बारे में मैंने ऑलरेडी बहुत बार बता चुका है कि कॉपीराइट क्लेम अलग है, कॉपीराइट स्ट्राइक अलग है। क्लेम का मतलब ये होता है कि जिसने क्लेम दिया है आपके चैनल का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है, आपके उस वीडियो का रेवेन्यू जो भी होगा वो आपको नहीं मिलेगा, मतलब आपको उस वीडियो का इनकम नहीं मिलेगा। लेकिन कॉपीराइट स्ट्राइक पूरा का पूरा बिल्कुल ही अलग है। अगर आपके चैनल पर तीन स्ट्राइक तीन मंथ के अंदर में आ जाता है तो आपका चैनल ही टर्मिनेट कर देता है youtube. ये वन वीक का टाइम देता है, अगर आपने स्ट्राइक हटा पाया तो ठीक है, नहीं हटा पाया तो आपका चैनल टर्मिनेट हो जाएगा। ये है स्ट्राइक का रूल। और क्लेम का रूल सिर्फ इतना ही है कि आपको पैसा नहीं मिलेगा, अदरवाइज कोई भी फर्क नहीं पड़ता। और भी मैंने बहुत सारे कमेंट्स ऐसे देखे हैं कि मनोज भाई मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आया हुआ है, तो क्या मेरा चैनल मोनेटाइज होगा? तो बिल्कुल होगा, कॉपीराइट क्लेम से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। मान लीजिए अगर आपका डांस का चैनल है तो आप तो बॉलीवुड सॉन्ग्स यूज करते होंगे, पंजाबी सॉन्ग्स यूज करते होंगे, तो आपको तो सारे वीडियोस पर कॉपीराइट क्लेम आता होगा, तो क्या आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा? बिल्कुल होगा, मोनेटाइज हो जाएगा, ठीक है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप सबका ये भी कमेंट आता था, इसलिए सोचा कि इसी वीडियो पे इसको भी क्लियर कर देते हैं। कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आपका क्लेम है तो उस वीडियो को ना ही आपको प्राइवेट करना है, ना ही उस वीडियो को डिलीट करना है। क्लेम से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है चैनल पर, ये बात आप लोग नोटिस करना, ध्यान में रखना, ठीक है, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। स्ट्राइक आता है तो टेंशन है, क्लेम आता है तो कोई भी टेंशन नहीं है। सो गाइज उम्मीद करूंगा आज के ये वीडियो से आप लोगों को सारा डाउट क्लियर हो चुका है। अगर आपका कोई भी अभी भी डाउट है तो आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर ही लेना, क्योंकि youtube से रिलेटेड आगे भी वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए आज की इस वीडियो पर इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।